नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में सामसन गालेक्सी F22 वर्सस उलेफोन आर्मोर 8 प्रो का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो गालेक्सी F22 में 6.3 इंच जब की आर्मोर 8 प्रो में 6.54 इंच की लेंथ मिलती है Width की बात करें तो Galaxy F22 में 2.91 इंच जब की Armor 8 Pro में 3.22 इंच की Width मिलती है बात करें थिकनेस की तो Galaxy F22 में 0.37 इंच जब की Armor 8 Pro में 0.59 इंच की थिकनेस मिलती है जोकी Galaxy F22 से ज्यादा है अब बात करते हैं वेट की तो Galaxy F22 में 203 ग्राम्स जब की Armor 8 Pro में 282 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जोकी Galaxy F22 से ज्यादा है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Galaxy F22 में Super AMO LED जब की Armor 8 Pro में IPS LCD की डिस्प्ले मिलती है डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही Galaxy F22 में 20 रेशियो 9 जब की Armor 8 Pro में 19.5 रेशियो 9 मिलता है Display Size की बात करे तो, Galaxy F22 में 6.4 inches जबकि Armor 8 Pro में 6.1 inches मिलती है Display Resolution, Galaxy F22 में 720 x 1600 और Armor 8 Pro में 720 x 1560 मिलता है Screen-to-body Ratio, Galaxy F22 में 83.52 जबकि Armor 8 Pro में 63.52 प्रतिशत मिलता है बात करे PPI Density की तो, Galaxy F22 में 274 pixel प्रतिश जबकि Armor 8 Pro में 282 pixel प्रतिश मिलती है अब देखते हैं Display के अन्य Features यानि विशेशताएं की जोकी Mobile Phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा Features कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें Man Camera की तो, Galaxy F22 में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera, Macro Camera और आखिर में Depth Camera देखने को मिलता है और Armor 8 Pro की बात करें तो इसमें भी हमें 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Wide Angle Primary Camera, Macro Camera, Depth Camera देखने को मिलता है बात करें Video Camera की तो, Galaxy F22 में 7 Different Type के Features मिल जाते है और Armor 8 Pro की बात करें तो उसमें 8 Different Type के Features मिल जाते है अब बात करें Front Camera यानि की Selfie Camera की तो दोनों फोन में Single Camera देखने को मिलता है जिसमें की 5 Different Features मिलते है अईए अब बात करते हैं Hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की Information देखते है Hardware में सबसे पहेले CPU जो की Speed के हिसाब से देखा जाये तो फोन में सबसे Important Part है उसकी Details देखते है GPU की बात करें तो, Galaxy F22 में Mali-G52 MC2 जबकि Armor 8 Pro में Mali-G72 MP3 मिलता है चिप सेट की बात करें तो, Galaxy F22 में MediaTek Helio G80 और Armor 8 Pro में MediaTek Helio P60 मिलता है बात करें RAM की तो, Galaxy F22 में 4GB जबकि Armor 8 Pro में 6GB मिल जाती है बात करें Internal Memory जिसको हम Storage भी कहते हैं वो, Galaxy F22 में 64GB जबकि Armor 8 Pro में 128GB मिलती है Expandable Memory की बात करें तो, Galaxy F22 में Up To 1TB जबकि Armor 8 Pro में Up To 256GB है Operating System दोनों फोन में Android V11 देखने को मिलती है बाटरी Galaxy F22 में 6000MH जबकि Armor 8 Pro में 5580MH देखने को मिलती है अई अब Main Feature को देखते हैं Colors की बात करें तो, Galaxy F22 में 2 Colors जबकि Armor 8 Pro में 3 Colors आप्शन मिलते है सब Information देखने के बाद बात करें प्राइस की तो, Galaxy F22 की 12,499 रूपीस जबकि Armor 8 Pro की 26,500 रूपीस प्राइस है जो की Galaxy F22 से ज्यादा है दोस्तों अब बात करते हैं प्राइस और कॉन्स यानि की फाइदे और नुकसान की तो दोनों फोन में 5 फाइदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो, डिस्प्ले में Galaxy F22 आगे है मेन कामरा में Galaxy F22 आगे है फ्रन्ट, सेल्फी कामरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉरमस में दोनों फोन सेम ही है इंटरनल मेमरी में Armor 8 प्रो आगे है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले competitor phone की बात करें तो उसमें、 30 है, जो की $12,499 में मिलता है, दुसरा है जो की $14,890 में मिलता है, तीसरा है जो की $14,990 में मिलता है, और last competitor phone की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy A02S है, जो की $13,210 में मिलता है, और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी. दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना